अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की अपनी इस नई वीडियो में मैं जिस चीज़ के बारे में आपको बताऊंगा वो है how to fix remove Landsat 7 scan line error by adding Landsat toolbox in ArcGIS। अब यहाँ पे by adding Landsat toolbox in ArcGIS जो मैंने यूज़ किया है, इसका मतलब है कि बहुत से और तरीके हैं जिससे हम जो है ये लाइंस रिमूव कर सकते हैं, स्कैन लाइन जो होती हैं रिमूव कर सकते हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको Landsat tool box है एक जो हम खुद ऐड करेंगे तो उससे हम रिमूव करेंगे। अब Scan line error होता क्या है, Scan line error जो होता है, आ, कुछ बंदू जो आ, पुराने हैं उनको तो ये पता होगा कि Scan line error क्या होता है Landsat 7 में, लेकिन जो लोग नए हैं वो Landsat 7 से डाउनलोड करना, तो वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। वो यहाँ से आपको मैं दिखा देता हूँ कि जब हम डाउनलोड करते हैं तो हमें कौन सी जो Scan line error है वो सामना करना पड़ता है। तो यहाँ पे ये अर्थ एक्सप्लोरर से मैंने आपको पहली वीडियोस में बताया है कि कैसे डाउनलोड करते हैं सैटेलाइट इमेजेस। तो Landsat 7 की हम करते हैं Landsat 7 कलेक्शन 1 यहाँ पे आगे। अब यहाँ Landsat 1.5 में कभी आ, कोई इशू नहीं होता, Landsat 4.5 में ये एरर नहीं आता, Landsat 8 में नहीं आ, आता। पहले जब आ, मैंने मतलब डाउनलोड करता था तब भी इसमें कोई एरर नहीं था, लेकिन अब जो इमेजेस आ रही हैं तो उनमें सब में ये एरर आ जाता है। तो यहाँ से मैं आपको दिखाता हूँ, हम इसको Landsat 7 को चेक करते हैं और रिज़ल्ट पर क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे ये इमेजेस शो हो गई हैं मुझे, तो मैं एक इमेज को ओपन करता हूँ यहाँ से। अब आप यहाँ पे देखें ये इमेज में आपको एरर नज़र आ रहा है, मतलब इसकी जो स्कैन लाइन लाइन इसके इमेज है हमारे पास वो क्लियर नहीं है, इसके ऊपर जो है वो लाइंस आ रही हैं। हम इसको डाउनलोड करते हैं, हमें अक्सर ज़रूरत पड़ती है, हमें जो है वो डाटा सही से नहीं मिलता, Landsat 4.5 में से एक्यूरेट डाटा नहीं मिलता या उस मंथ का नहीं मिलता, तो हमें अक्सर Landsat 7 का लेना पड़ता है डाटा, चूँकि मतलब वो Landsat 4.5 से अच्छा भी है इसलिए तो वो हमें ज़रूरत पड़ती है। लेकिन जब हम डाउनलोड करते हैं तो ये इशू का सामना करना पड़ता है। इस, इस इशू को सॉल्व कैसे करना है, बहुत से तरीके हैं, इंशाल्लाह मैं उसके ऊपर भी वीडियोस बनाऊंगा, लेकिन आज की वीडियो में मैं आपको Landsat tool box के ज़रिए बताऊंगा और वो टूल बॉक्स जो है वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, तो आप वहां से भी जो है इसको डाउनलोड करके ख़ुद भी यूज़ कर सकते हैं। तो चले चलते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक कर लें ताकि मज़ीद नए आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और हाँ, मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। तो चलें स्टार्ट करते हैं। ये मेरे पास जी मैंने एक इमेज जो है डाउनलोड की हुई थी Landsat 7 की, ये इसके ऊपर जो है लाइंस आ रही हैं, ठीक है, आप लोगों को नज़र आ रहा होगा यहाँ पे इसके ऊपर लाइंस आ रही हैं। तो इनको रिमूव कैसे करना है वो आप लोगों को मैं बता देता हूँ।
सिंपली आपने इस इमेज को यहाँ पे ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद आपने यहाँ पे Arc Toolbox के ऊपर आ जाना है। Arc Toolbox में यहाँ पे आपके पास Landsat का toolbox जो है वो सामने नज़र नहीं आ रहा, तो वो टूल जो है वो मैंने आपको बताया कि मैंने ख़ुद जो है कहीं से डाउनलोड किया, सर्च करने के बाद, काफ़ी सर्च करने के बाद गूगल से मुझे आ, मिला है, तो वो यहाँ पे मैं ऐड करता हूँ। ऐड कैसे करना है, आपने राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करके यहाँ पे किसी भी हाल स्पेस पे राइट क्लिक करना है और यहाँ पे लिखा हुआ है ऐड toolbox, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है और आपने यहाँ पे आ जाना है जहाँ पे आपने अपना toolbox रखा होगा। Landsat toolbox यहाँ पे मैंने रखा हुआ है डाउनलोड में, तो इसके ऊपर मैंने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद इसको ओपन करूँगा तो वो जो toolbox है इसके अंदर ऐड हो जाएगा। यहाँ पे ये toolbox जो है वो ऐड हो गया। Landsat से रिलेटेड जितनी भी toolbox हैं, मतलब यहाँ पे चीज़ें आ गई हैं। इसमें आप बहुत से दूसरे टूल भी यूज़ कर सकते हैं, एन डी वी आई और Landsat 5 के जो हैं चीज़ें, उसको अगर आपने ठीक करना है, बहुत सी दूसरी चीज़ों का भी जो है टूल इसमें आ जाता है। लेकिन जो हमने यूज़ करना है वो यहाँ पे fix Landsat 7 scan line error का आपके पास आ रहा है, ये toolbox हम यूज़ करेंगे। तो हमने करना क्या, जब हम इसको ऐड कर लेते हैं, हमने इसके ऊपर डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमारे पास इस तरह का एक बॉक्स ओपन हो जाएगा। हमने इस बॉक्स में वो कह रहा है कि input band with band rows, आप इसके अंदर जो है बैंड विद बैंड रोज़ के साथ ऐड करें। तो यहाँ पे मैं ऐड कर देता हूँ। क्लिक किया। अब यहाँ पे वो आउटपुट इमेज मांग रहा है, मतलब आउटपुट आप यहाँ पे अगर वो एरर दे रहा हो तो आप लोगों ने इसके ऊपर जाना है। यहाँ पे जाके आप जहाँ पे भी सेव करना चाह रहे हैं, मैं कहता हूँ कि Landsat 7 में सेव करना चाह रहा हूँ, तो मैं इसको एक नाम दे देता हूँ, R remove scan line error image dot tiff. TIFF में इसको सेव करना है आपने, क्योंकि ये टिफ कोई मतलब हम दूसरे में भी आप सेव कर सकते हैं, लेकिन हमने इस इमेज को टिफ में सेव करना है। नाम आप कुछ भी दे सकते हैं, मैंने अपना थोड़ा सा लंबा नाम दे दिया, आप कोई भी अपनी मर्ज़ी से नाम जो है दे सकते हैं। इसके ऊपर जब आपने नाम दे लिया, सेव किया, यहाँ से ये एरर जो है वो ख़त्म हो जाएगा। सिंपली उसके बाद आप लोगों ने जब इस इनपुट कर लेना है और यहाँ पे वो दे लेना है, नाम उसको दे देना है, तो आपने कोई और चीज़ नहीं करनी, जस्ट ओके करना है और आपने वेट करना है। ये हमारे पास दो से तीन मिनट के अंदर जो है आ, हमारे पास इमेज जो है वो रिमूव होके ये जो लाइंस हैं वो आ जाएगी। पहले बता रहा हूँ कि इससे रिलेटेड बहुत सी दूसरी मतलब आ, बहुत से दूसरे तरीके हैं जिनसे हम आ, जो है ये स्कैन लाइन रिमूव कर सकते हैं और अपनी जो इमेज है उनको उसको यूज़फुल ला सकते हैं, मतलब उसके ऊपर हम काम कर सकते हैं। ये बिल्कुल ही आसान तरीका है, वो एक आ, बिल्कुल आसान तरीका है जिससे हम जो है स्कैन लाइन एरर ख़त्म कर सकते हैं। अब हम वेट करते हैं जब तक ये कि हमारे पास आ नहीं जाती। लेकिन यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं खुद भी, ये इमेज में से स्कैन लाइन जो है वो रिमूव होके आ गई है। अब हमारे पास आप देखें कि इस इमेज में था लेकिन इसमें नहीं रहा और इमेज भी हमारे पास काफ़ी क्लियर होके आ गई है। बिल्कुल ही आसान तरीका था। जस्ट हमारे पास ये टूल बॉक्स होना चाहिए। टूल बॉक्स में आपको फिर बता रहा हूँ कि नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, इससे रिलेटेड जो वीडियोस होंगी उसके भी लिंक मैं इस वीडियोस में दे दूँगा और आने वाली इसके ऊपर जो वीडियोस बनाऊँगा दूसरे तरीके से वो भी जो है इंशाल्लाह मैं साथ साथ लिंक डिस्क्रिप्शन में लिंक ऐड करता जाऊँगा और दूसरी वीडियोज़ के साथ भी इसका लिंक अटैच कर दूँगा। आप लोगों ने अगर टूल बॉक्स लेना है मैं इसको नीचे डिस्क्रिप्शन में रख के दूंगा और अपने जो है गूगल ड्राइव पे ऐड कर दूंगा। आप वहां से डाउनलोड करके सिंपली इसको आराम से कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं आप लोगों को बिल्कुल समझ आ गई होगी, कोई पॉइंट आपका मिस नहीं हुआ, कोई पॉइंट अगर आपका मिस हो गया मतलब आपको नहीं समझ आ रही तो नीचे आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। अगर किसी किस्म का और एरर आता है तो वो भी आप ज़रूर मुझे बताएं, बेशक मुझे आप मेल कर लें। Mister mister G I S zero zero seven at Gmail dot com मेरी मेल है, आप इसके ऊपर मेल करके भी आप मुझसे पूछ सकते हैं। इंशाअल्लाह आपकी मेल का रिस्पांस ज़रूर करूँगा। और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और अगर आपको जो है मेरा चैनल अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक कर लें ताकि मज़ीद नई आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलें इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। यहाँ तक तो हमारी ये कंप्लीट हो गई है, तो एक नई वीडियो के साथ आऊँगा, हाजिर होऊंगा आपके सामने। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिएगा।